तो स्वागा थे आप सभी का ग्यापनी केडमी के इस नए और लटस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग 10th क्लास के नौन हिंदी का चैप्टर नंबर टू पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है इदगा इदगा ये कहानी है और बहुत ही परचलित कहानी है क्योंकि परचलित बहुत ही मश्वूर मक्मूल कहानी लिखा करते थे पहला नाम इनहीं कहाता है कहानी लिखने में अफसाना कहानी को उर्दु में क्या कहते है याद रख ठीक है और वैसे 10th क्लास का उर्दु साथ में चल रहा है तो आप लोगों को पता भी होगा यह जो कहानी है यह बाल मनो विज्ञान पर आधारित है बच्चों का बच्पना कैसे गुजरना चाहिए अगर बच्चों का जो बच्पना है किसी अभाव में गुजरता है तो फिर उस पर क्या effect क्या प्रभाव पड़ता है यह हर एक चीज जानेंगे अगर आप student है तो आप लोग के विएस्क की तरह सोचने लगता है कुछ इसी तरह का यह कहानी है और इद रखंगा कहानी के लेखक कौन है प्रेमचंद स्टार्टिंग से में आप लोग को इस कहानी को चलिए बताती हुं लेखक वगरा के बारे में तो पढ़ना नहीं है कि इनका जन्व का हुआ मृत्य का चाहांगी प्रेम चंत्र द्वारा रचित यह कहानी बाल मनुविग्ञान पर ठीक है यह कहानी वंचित बच्पन के किसी चीज़ का भाव हो जाता है किसी चीज़ की कमी होती है तो बाल मन को व्यस्ट की तरह सोचने के लिए मजबूर करता है तो वह जो बच्चा है ना व्यस्ट की तरह यान की बड़े लोग की तरह सोचने पर मजबूर हो जाता है हामिद खिलाउने की जगा अब के पूरे तीस रोजों के बाद इद आई है गाओं में कितनी हल चल है इदगाह जाने की तयारिया हो रही है लड़के सब ज्यादा परसंद है अपने जेब से कुबेर के धर निकाल रहे हैं और गिन-गिन महसीन के पास 15 पैसे हैं याद रखिएगा ठीक है महमूद के पास 12 पैसे मौसीन के पास 15 पैसे हैं इसने इनसे तो अनगीनत चीजे खर दे जा सकती हैं जैसे कि खिलाओने मिठाईया बिगूल गेंद और नजाने क्या-क्या यह उस वक्त का समय है जब 12-15 पैसे चला करते थे हैं तो इतने पैसे से बहुत सारी चीजें खर दे जा सकती है और सबसे ज़्यादा पर कुछ है और इसी पर यह कहानी लिखी गई है वह चार-पांच साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का है जिसका बाप जो है ना गत्वर्स हैजे की भेट चड़ गया यह पांच साल का सबसे अब बोल सकते हैं गरीब सूरत दुबला पतला लड़का है और जिसके पिता जी जो है ना बहुत पहले हैजे की बिमारी के अमीना के गोद में सोता है इनकी बूरी दादी रहती है दादी का क्या नाम रहता है अमीना याज रखिएगा अब्जेक्टिव में कोश्चन पूछ देता है तो हामीद की दादी का नाम रहता है अमीना और अमीना अपने पोते को पोता ही न बोला जाता है तो अपने पोते ह अब हागिन अमीना अपनी कोट्री में बैठी रो रही है क्योंकि आज इद का दिन है और उसके घर में एक दाना भी नहीं है इस अंधकार और निडाशा में वह दूबी जा रही थी कि आज इद का दिन है और घर में कुछ भी नहीं है हामिद भीतर दादी से जाकर कहता है कि तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आओंगा तुम बिल्कुल नहीं डरना अमीना का दिल कचोट रहा है गाओं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद को कैसे अकेले मेले में जाने दे अमीना का दिल कहीं न कहीं से कचोट रहा था कि सभी बच्चे जो हैं अपने बाप के साथ मेले में जा रहे हैं लेकिन इसका तो बाप ही नहीं है इसको अकेले कैसे जाने दे कहीं खो गया तो क्या होगा नधी सिजान है तीन कोस चलेगा तो कैसे आकर याद रखेगा मेले कितनी दूर पर लगी हुई है तीन कोस यह भी इंपॉर्टन है जो जो इंपॉर्टन पॉइंट है वो मैं लिख दे रही हूँ तीन कोस दूर पैदल चलकर कैसे जाएगा यह अमीना सोच रही थी और इसका दिल जो है ना कचोट रहा था पैर में चाले पढ़ जाएंगे और जूते भी तो नहीं है वो थोड़ी-थोड़ी दूर पर उसे गोद ले लेगी लेकिन यहां से वह कौन पकाएगा अमीना सोच रहे थी कि अगर मैं हामीद के साथ जाती तो थोड़ी-थोड़ी दूर पर मैं हामिद को गोद ले लेती लेकिन फिर यहां पर घर पर रहकर सेवई कौन पकाएगा धोबिन नाइन महतरानी और चुड़ीहारिन सभी तो आएंगे सवई खाने के लिए और सभी को सिवईया चाहिए साल भरकाते वहार है इसलिए मुझे यहां पर घर पर रहना जरूरी है और इसलिए मैं हामिद के साथ मेले में नहीं जा सकती हूँ गाओं से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था हामिद विचारा अकेले गया ठीक है उसके पैरों को तो जैसे पर ही लग गया थे पैरों में लग रहा था कि पंक लग गया है उड़ रहा था कभ लग गया हो इदम खुश था सभी लोग हसते खेलते जा रहेते सभी बच्चे इदगाह आ गई उपर इमली के घने विरिक्षो की छाया नीचे पक्का फर्ष है रोजो रोजेदारों की पंक्तिया एक के पीछे एक दूर तक चली गई है यहां कोई धन और पद नहीं देखता इसलाम की निगाह में सब बराबर हैं यहां इदगाह में कोई भी धन और पद नहीं देखता है इसलाम की निगाह में सभी लोग बराबर हैं नौकर हो या फिर मालिक हो सभी एक साथ ही नमाज पढ़ते हैं एक साथ अपना सर उठाते हैं इसलाम की निगाह में सभी लोग ब जा रेहं हैं एक साठ सर उठता है और एक साठ ढहकता है सभी लोगों का मतलब ऐसा पर अ प्रदर्शित होता है जैसे बिजली की बत्लिया एक साथ जल रही हो और फिर अत बुझ रही हो उसतरह सभी लोग कतार में घ्लान से लककर जो है परदे और बुझ गई हो मतलब यह कि सभी लोग जितने भी इदगाह में लोग नमाज पढ़ने के लिए आये थे सभी लोग एक सांथ जुकते थे एक सांथ सिजदे में जाते और फिर एक सांथ उठता था तो ऐसा लग रहा था ऐसा प्रदर्शित हो रहा था जैसे कि लग र होई और लोग आपस में गले मिल रहे होता है अब उसके बाद से गले के बाद इर महमुद क्या खरीटता है शिपाही खरीटता बिश्टी करिपता है और नूरे वटी खरीटता है, यहां पर लिखा हुआ है, मैं बता दे रहे हूं पढ़कर, महमूद सिपाही लेता है खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कंदे पर बंदूख रखे हुए ठीक और उसके बाद से मौसिन जो है ना वो भिष्टी कहते हैं जो पहले की दमाने में होता था ना पानी पिना लाने वाला थैला उसी को कहते हैं भिष्टी ठीक है ना तो कमर पर मश रखे हुए भिष्टी खरिदता है मौसिन और उसके बाद से हैं नूरे वकील खरिदता है क्योंकि इनको वकील से बहुत प्रेम रहता है काला चोंगा नीचे सफेद अचकन और एक हाथ में कानून का पोथा लिए हुए यह वकील खरीद लेता है सब दो-दो पैसे के खिलो इतने महेंगे खिलोने वह कैसे ले कहीं हाथ से छुड़ गया तो चूर-चूर हो जाएगा पानी पड़ा तो सारा रंग धुल जाएगा ऐसे खिलोने लेकर वह क्या करेगा सोच रहा था कि मेरे पास तीन ही पैसे हैं और इतना महेंगा दो पैसे का मिल रहा है तो फिर मैं क्रीलोने लेकर क्या करोंगा जब कि सभी खिलोने मिटि के बने हैं गिए पर पानी पढ़ गया यह फिर ठीलोंने लेटैने तो चूर-चूर हो जाएना सब अपने खिलोने तोड़े देर के लिए देखने के लिए तो मिल जाता वह तागी बढ़ाता लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते विशेशकर जब अभी नया शौक है काLe Kazi Lach JR चाता रहे जाता इस तरह बढ़एने के लिए और जो बच्चे हैं वो कि छिन लेते मतलब हटा लेते हांथ देने के लिए जाती है लगेने के की दूकाने आती हैं अब मिथायो की दूकान आती है किसी देकरा रही देकर सिर्फ तिन persistence ऐसे हैं तो कुछ लेकर तो खा लेता लेकिन क्यों नहीं कुछ लेकर खाता है मौसिन उसकी लल्चाई नजरे देखकर कहता है हमीद ले रेवडी खाले कितनी खुश्बुदार है हमीद क्या कहता है कि हमीद यह ले रेवडी खाले कितनी खुश्बुदार है जैसे हमीद हाथ फैलाता है लेने के लिए मोसिन एप मुह में रख लेता है I found देता है मुछ13 8 वापस अपने मुह में फर duż लेता है अ कि दूब्ट साथ सब्सक्राइब कर मिठाइब के दुकान के बाद लोहे की चीजों की दुकाने यहां कोई आकरशन नहीं था मिठाई के दुकान के बाद लोहे की चीज़ों का दुकान आता है मतलब लोहे से बनी वस्तू का दुकान आता है और लड़कों के लिए तो वहाँ कोई अकर्शन नहीं था मतलब वहाँ पर वो लोहे की चीज़ को क्या कर देंगे वह सब आगे बढ़ जाते हैं जाता है कई चिम्त रखे हुए थे उसे ख्याल आया कि दादी के पास चिम्ते नहीं है तो आध जल जाता है अगर वह चिम्त लेकर ले जाकर दादी को दे दे-टो वह कितनी परसंद होंगी कितनी खुश होगी फिर उनकी उंगलिया कभी नहीं जलेगी खिलोने से क्या फाइदा व्यर्थ में पैसे खराब होते हैं अम्मा चिम्टा देखते ही कहेंगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है हजारों दुआये देंगी फिर पड़ोस की औरतों को दिखाएंगी सा जामिद वहां पर रुख जाता है और वो उसको चिम्टा दिखाई देता है चिम्टा देखकर वो सोचता है अपनी दादी के बारे में कि मेरी दादी के पास चिम्टे नहीं है वो रोटिया बनाती है तो उनके हाथ जल जाते हैं तो क्यों ना मैं उनके लिए चिम्टा ले देखेंगी तो कहेंगी कि मेरा बेटा मेरे लिए छिंटा लाया है बहुत दक्ष भूश्ष ओंगी और मुझके दुआऴे देंगी फिर आजूरोस के लोग और अरतों को बहुत को भी हैंगी बड़ी मुश्किल से मोल भाव करके हामिद ने चिम्टा तीन पैसे में ले लिया दुकांदार से बड़ी मुश्किल से मोल भाव करके तीन पैसे में हामिद चिम्टा खरिद लेता है कि उसके पास तीनी पैसे रहते हैं उसे कंदे पर रखा और मानों बंदूख है और शान से करता हूँ साथियों के पास आया कंदे पर रख लिया तो लग रहा था कि बंदूख है हमिज लिह ना करद था whole कि पास आया अपने दोस्तों के पास तो देखकर उसका जोडोस्त मुहसीन है वह सकर बोला यह है क्शिमिटा क्यूं लाया पगले भी बाका नहीं कर सकते हैं मेरा बहादूर शेर है चिम्टा यहां पर जो है अब यह हामिद अपना आकड़ दिखाने लगा अपने सभी दोस्तों को कि क्यों नहीं यह चिम्टा खिलोना ही तो है अभी इसको मैं कंदे पड़क लिया हूं तो बंदूख हो गया हाथ में ले काड़ी थी परहुत कर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे शmmy जो है नऑ किरी करदा था transformation याद रखिएगा संवी याद रखिएगा क्या करता तो खंजरी ऑखंजरी झालीट होकर सब्सक्री हने किलाना तो बोलता है कि मेरी से बदले ऐसे होता था है सभी बच्चे के तरफ देखा कि मेरा चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फार डाले चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया और उन्हें तीन चार चार पैसे खर्च किये पर कोई काम की चीज़ ना ले सके हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा दिया सबने अपने अपने खिलाओने देकर चिम्टा पकड़ने का प्रस्ता यहां पर देखिए हामिद क्या करता है इस तरह सभी खिलाओने के मजे मजे भी ले लेता है सभी लोग जो है ना जितने भी वहां इसके हामिद के दोस्त रहते हैं सभी सभी काफी परभावित हो जाते हैं ठीक है? और उसके बार से सभी बच्चे जो है, बोलते है कि मैं हूँ और तुम थोड़ दिर के लिए हमको चिम्टा देदो ठीक है तो इस तरह हमें जो है ना सब को बारी-बारी से चिम्टा देता है और उनके खिलाओने बारी-बारी गावँ पोहँच कर बच्चों ने अपने खेला पर थे तो वे मिटी के कुछ देर में तूट फूट गये, सभी बच्चे जो है ना गावँ पहुच गए अपने घर पहुच गये और पहुचने के बाद अपने खेलने लगे लेकिन वो सभी खेला ने थे तो मिटी के ना पैसे में हामिद जैसे ही घर वापस आया तो उसकी आवाद सुनकर हमिद की दादी यानि की अमीना जो है दोड़कर गोद में उठाली और उसके हाथ में चिम्टा देखकर चौक गई और बोली कि यह चिम्टा कहां से लाया तो हमिद बोला मैंने मौल लिया है यानि की खरदा टो दादी यारण कि अमीना बोली कैज में कि कितना में तो हमिद बुला कि तीन पैसे दिये मा तीन पैसे माहीं बता था इंद का तो हमीना ने छाथी पीठ ली कैसा बेसमझ लड़का है न कुछ खाया न कुछ पिया लाया क्या 226 मेले में तुझे और कोई चीज नहीं मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया कौन बोला हामीद की दादी बोली हामीद ने अपराधी भाव से कहा कि तुम्हारी उंगलिया तवे से जल जाती थी इसलिए मैंने इसे ले लिया बुढिया का क्रोध जो है तुरंत इसने में बदल गया यह बात सुनकर को खिलावनों लेते और मिठाई खाते देखकर कितना लल्चाया होगा इसका मन इतना जब्द इससे हुआ कैसे वहां भी इसे अपनी बुर्या दादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया अमीना की आँखे भराई दामन फैला कर हामीद को दूआये देती जाती थी और आशों की बड़ी-बड़ी बुंदे गिराती जाती थी हामिद इसका रहस्य क्या समझता उसको वह तो मतलब समझ नहीं पाता था कि क्यों रो रही है लेकिन हां हामीद हामीद की बात सुनकर अमीना हमीद की दादी वह उसका जो क्रोध है इसने में बदल गया और व यह सोचकर दादी का मन गदगदा गया बहुच्दा खुशूई और अमीना के आखे भराई और दामन फैरा कर अपने पोते हमीद को धेर सारी दुआये देते जाती थी और आखों से आसू बड़ी-बड़ी आसू की बड़ी-बुंदे गिराती जाती थी और धेर सारी दु बच्चों का जो बश्वना हैं अगर अभाव में बीता है किसी चीज़ की में बीता है ना बयसकी तरह यानि की बड़े लोग की तरह सोचने पर मजबूर हो जाता है जिस तरह हामिद के साथ वह उसको उसका जो बशवना था वह अभाव गरस्त था मतलब पैसे की कमी थी फाइनेंसियली उसके घर में जो है ना बहुत प्रोब्लम था तंगी थी पैसे की इसके होजा से कम पैसा होने के वज़ा से वह बड़े लोग की तरह सोचने पर मजबूर हो गया अगर उसके पास काफी पैसे रहते हैं मतलब ज्य कि बड़े लोगों की तरह सोचता है और अपनी दाधी के लिए चिंटा खरीटता है और यह बाल मनों विज्ञान पर आधारित कहानी था ठीक है आई होप आप लोगो पूरी कहानी समझ में आई होगी अगर समझ में तो कमेंड में लिकर बताए कि हाँ पूरी कहानी बहुत अगले वीडियो में अगले टापिक के साथ तब तक के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज